एक सो बीस बार चंद्रमा का चक्कर लगा चुका है और इस पूरी यात्रा में लगभग 55 लाग किलो मेटर की यात्रा भी पूरी कर चुका है अब तक के इस पूरे अभियान में यह भी सुनिश्चित किया गया कि सारे आर्विट मैनुवर्स इस प्रकार किये जाएं कि कि लोस का भी सुनिश्यू यह एल्जंच साह्ट कि अबिख इस विश. वार अरशाइनी ऑनुंस अधिए लिधा फिंगे हैं। ने बालनाशी लूंस फिराश्टिक के रिदेश हैं। लुज़ संग लूफ लूफ लूपर आफिवी दिए इनुमरर इल स्वाफ़ इंद हैं। आई ቤ नոब्यद हम अंसाफ रा च्राट नियंध से लाल अो च्राट पाटेन हनू और लुक किमाई with several software improvements provision for full-level redundancies a plethora of special tests namely the integrated hot test integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module the success of these tests has provided great confidence in the performance of all the on-board sensors propulsion system and associated guidance control and navigation algorithms the key findings during the tests have been able to improve the overall system performance the largely unexplored south pole of the moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 the Chandrayaan 3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan 3 mission mission plan लगभग लगभग चंद्रयान 2 के तरह ही बनाया गया है यहां यह वी सुनिश्चित किया गया है कि चंद्रयान 3 को रॉकेट से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकट्तम कक्षा में स्थापित होने सारी गत्विदियां चंद्रयान 2 के तरह ही हों और अब हम यह कह सकते हैं कि यह प्लान पूरी तरह से सत प्रतिसत सफल रहा हलाकि लैंडर माडूल के सेंसर्स और प्रपल्सन सिस्टम को इस तरह से मजबूत किया गया है कि लैंडर पावर डिसेंट के समय किसी भी आपदा से बाहर आ करके मिसन के मुख्य उद्देश्य को पूरा कर सके इस क्रम में लैंडर के मुख्य सेंसर्स कारा, लासा, लेच बीसी, लडीवी और लेच डैक का कारयात्मक परिक्षड भी किया जा चुका है LDV जो की पूर्णतह स्वदेशी तकनीकी से बनाया गया एक नया सेंसर है, इसका मुख्य कार, लैंडर के विलासिटी को तीनों अक्षों में कम्प्यूट करना है Power Descent के दौरान, लैंडर के सटीक पोजीशन और विलासिटी का ग्यान होना बहुत ही आवस्यक है LiraV यानि Laser Inertial Referencing and Accelerometer Package इस कारे को Power Descent के दौरान बखुवी निभाएगा Trajectory Generation जो की चंद्रयान 3 मिशन के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर आर्बिट मैनिवर के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि लैंडर की Mission Objective को ना बदले इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूं कि आर्बिट डिटर्मिनेशन जो की उपग्रह के पोजीशन और विलासिटी को बहुत ही एकुरूटली बताता है एक वहुत ही कठिन और जटिल कमपिटेशन और एस्टिमेशन होता है यहां यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि चंद्रयान 2 का ओय चार सी पे लोड अब तक काफी उचे अस्तर का डैंप दान किया है जिसके फल्स रूप लैंडिंग साइट के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे 2.4 किलो मीटर कर दिया गया है जो कि पावर डिसेंट के दौरान साफ्ट लैंडिंग कराने में काफी सहायक सिद्ध होगा